Hare Krishna, राधे राधे दोस्तों। और मेरे दोस्तों आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये हमारे yugal sarkar जी का विंटर की ड्रेसेज है, जो वो इस dress में इनका singhar होगा। तो देखिए गाइस, ये रही इनकी ड्रेसेस। अब हम करते हैं अपने yugal sarkar जी का singhar। तो देखिए गाइस, ऑलरेडी हमारे ठाकुर जी वस्त्र पहने हुए हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो चलिए हम करते हैं इन्हें तैयार। तो पहले हम पोंछ लें इन्हें अपने ठाकुर जी को अच्छे से। तो देखिए ठाकुर जी को हम पोंछ लिए हैं गंगा जल से भिगाकर कपड़े को, फिर इन्हें dress पहना दिए। देखिए बहुत ही सुंदर लग रहे हैं, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं इस dress में मेरे ठाकुर जी। देखिए गाइस, सज रहे हैं मेरे ठाकुर जी इस dress में, नज़र ना लगे मेरी। आप ज़रूर बताइएगा इस dress में हमारे ठाकुर जी कैसे लगे। बहुत ही सु-, सुंदर लग रहे हैं मेरे ठाकुर जी। तो देखिए ये रहे मेरे ठाकुर जी। चलिए अब इनको हम तिलक लगाते हैं, नोज पिन पहनाते हैं इन्हें। फिर इनके चिक पे भी हम एक बिंदी लगा देंगे, मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे लगाना। फिर साइड में भी हम लगा देंगे। फिर इनके हाथों में अंगूठी पहना देंगे। अब इन्हें हम टॉप्स पहना रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। ज़्यादा singhar उलन के dress में तो हम करेंगे नहीं गाइस, बस सिंपल में ही करेंगे। सिंपल में ही मेरे ठाकुर जी बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। इनका साइज़ 12 इंच है और देखिए 12 इंच में विग्रह कितना प्यारा, कितना खूबसूरत है। तो गाइस अगर आप भी मार्बल्स का विग्रह लेना चाहते हैं, अष्टधातु का लेना चाहते हैं, तो आपको कोई भी विग्रह चाहिए तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट करें और हमें व्हाट्सएप करें और जल्द से जल्द ठाकुर जी की सेवा लेने की कृपा करें। जल्द से जल्द अपने ठाकुर जी को बुलाएं। तो जी हाँ गाइस, देखिए मेरे ठाकुर जी हो गए हैं रेडी। अब हम लगाते हैं इन्हें हेयर। पहले दिखा देते हैं आपको आगे से पीछे से। तो देखिए गाइस, हमारे ठाकुर कुछ इस तरह से तैयार हुए हैं और ये dress इन पे बहुत ही अच्छा जच रहा है।
कलर कंट्रास्टिंग भी बहुत प्यारा है, बहुत ही सुंदर है, येलो और रेड का कंट्रास्टिंग। तो देखिए अब इन्हें हम हेयर लगा दिए अपने ठाकुर जी को। अब इन्हें हम टोपी पहना दिए। अब हम देंगे अपने ठाकुर जी को बंसी, क्योंकि हमारे ठाकुर जी तो बिना बंसी के तो रहते नहीं हैं। तो फाइनली हमारे ठाकुर जी अब तैयार हो गए हैं। अब इन्हें हम विराजमान करते हैं मंदिर में। अब हम तैयार करेंगे अपनी राधा रानी जी को। तो पहले इनको हम एक मोर पंख लगा देते हैं। तो देखिए गाइस, मोर पंख लग गए हैं, मेरे ठाकुर जी तो तैयार। ये रही हमारी राधा प्यारी, हमारी लाडो। तो देखिए इनकी dress इस तरह से है, बहुत ही प्यारी, बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही स्टाइलिश <clears throat> वुलन की ड्रेसेस हैं। देखिए हमारी राधा प्यारी भी बहुत सुंदर लग रही हैं मेरी ठकुराइन। जी हाँ, अब इन्हें हम लगाते हैं बिंदी, माला पहना चुके हम। जी हाँ गाइस, थोड़ा हमको डर भी लग रहा है पकड़ने में। जी हाँ, देखिए हमारी लाडो का singhar इस तरह हो रहा है, क्योंकि एक बार लाडो गिर गई तो उससे डर थोड़ा हो गया है मेरे मन में। जी हाँ, देखिए हमारी लाडो हो गई हैं तैयार। अब इन्हें हम अंगूठी पहनाते हैं। बस सिंपल सा singhar इनका भी हुआ है, हमारी लाडो का भी। हमारी लाडो सिंपल में भी बहुत प्यारी लगती हैं। देखिए इनका फाइनल लुक हम आपको मंदिर के अंदर दिखाते हैं। ये टोपी थोड़ी छोटी है, मेरी लाडो को नहीं आ रही है, तो चलिए हम इस तरह से रख देते हैं, ऐसे भी अच्छा लग रहा है।
तो देखिए गाइस, हमारी लाडो हो गई तैयार। देखिए सामने से लुक इस तरह, बैक से देखिए, हेयर भी बहुत प्यारी है हमारी लाडो जी की। जी हाँ गाइस, देखिए हमारी लाडो हो गई तैयार। अब चलिए फाइनल लुक इनको हम मंदिर में विराजमान करके दिखाते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। जो मेरे चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो गाइस देखिए, ये रहा मेरे ठाकुर जी का और ठाकुराइन जी का फाइनल लुक। आप ज़रूर बताइएगा इस dress पे मेरे yugal sarkar कैसे लगी, मेरी लाडो मेरे माधो कैसे लगे। जी हाँ, मुझे तो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं, बहुत ही सुंदर लग।